आगे देखिए लिपी की उपियोगिता लिपी की अनेक उपियोगिताएं हैं लिपी का रूप लेकर लिखे जाने पर विचार सून इशित और इस्थाई हो जाते हैं तो अगर हम लिपी की सहायता से लिखेंगे तो क्या होगा? हम अच्छे से लिख सकते हैं और इस ताई भी होगा क्योंकि पता है हिंदी की लिपी है तो इसमें कौन शर्षब्द कैसे लिखना है ठीक है फिर है लिपी विचारों को समय से आगे बढ़ा देती है लिपी की मदद से ही विचार, ज्यान विज्यान, नई खोज और जानकारी, प्रसार और विस्तार पाती है संसार के किसी भी कोने में प्राब जानकारी हर कोने में पहुंचती है और उसका लाप संपूर्ण मानवता को मिलता है तो लिपी की साहिता से ही जो लोग है वो अपने अपने विचार अपने अपने बाबों को आराम से लिखते हैं और दूसरे लोगों तक पहुंचा सकते हैं तो जिस वेक्ति को जिस लिपी का ग्यान होगा अगर उस लिपी में कुछ बाते आएं तो वो आसानी से पढ़ सकता है और आसानी से समझ सकता है तो ऐसे नही नही खोश भी हो सकती है, लोगों को नही नही जानकार्या मिलती है, उनका ज्ञान बढ़ता है, आगे देखिए प्रत्थम उप्योगिता तो स्वयम भाषा के लिए ही होती है, दुनिया में वे ही भाषाएं जीवी त्रहती और विकास करती हैं, जिनकी स्वयम कोई लिपी होती है, तो अगर हम लिपी की उप्योगिता के बारे में बात कर रहे हैं, तो सबसे पहली उप्योगिता तो स्वय उस भाषा की खुद की लिए एंटाम क입ले में और और फिर क्या विकास होता है वह आगे से आगे बढ़ती आइए तो जा एकले हम्ती थे कि